अच्छा जी, आज जो हमारा दूसरा टॉपिक जो है वो है ट्रांसमिशन ऑफ डिजिटल डाटा। मतलब जो हमारा डाटा होता है उसको हम डिजिटली कैसे ट्रांसफॉर्म करते हैं, मतलब एक जगह से दूसरी जगह किस तरह जाता है, ठीक है। हम बिल्कुल आसान अल्फाज में पढ़ेंगे, कोई टेंशन नहीं है, ईजी होकर पढ़ेंगे, आपको समझ आएगी, टेंशन नहीं लेनी। ओके जी, डाटा ट्रांसमिशन की जो टाइप्स हैं, एक है पैरेलल पैरेलल डाटा ट्रांसमिशन, उसके बाद है सीरियल। अच्छा, फिर इन्होंने पता है क्या किया, इन्होंने आगे इनकी एक और दो दो टाइप्स बना दिए हैं। कोई मसला नहीं है, हम समझेंगे, हम इसे समझेंगे, आप देखें तो सही क्या होता है। अच्छा चलो, हम सबसे पहले जो है ना पैरेलल ट्रांसमिशन को पढ़ते हैं। अब क्या होता है पैरेलल ट्रांसमिशन में, ये होता है कि जो सेंडर होता है वो जब रिसीवर को कोई भी चीज़ भेजता है, ठीक है, तो वो जो है ना वो सीधे रिसीवर के पास जाती है। अब उसमें जो है रिसीवर जो मतलब लेने वाला होता है वो सिर्फ ले सकता है, दे नहीं सकता, और जो सेंडर है वो सिर्फ दे सकता है। ठीक है, आपको बात समझ आ रही होगी मेरी, मैं जो कह रहा हूँ ना। अब इसमें आपको नज़र आ रहा है zero one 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 zero one जो भी है, बीट्स है ना ये, आपको तो ज़्यादा पता होगा। तो ये जो बीट्स हैं ये पैरेलल ट्रांस ट्रांसमिशन में जो है ना ये सिर्फ सेंडर भेज सकता है, रिसीवर जो है वो सिर्फ रिसीव कर सकता है, ठीक है। <clears throat> अब सीरियल ट्रांसमिशन में क्या होता है, सीरियल ट्रांसमिशन में ये होता है कि ये जो सेंडर भेजने वाला है ना, ये बिट्स एक ही फॉर्म में भेज देता है, मतलब एक ही सिग्नल में भेज देता है। इसमें क्या हो रहा था, इसमें पहले हर एक ना जो बिट्स था वो अपनी अलग अलग लाइन में जा रहा था, अपने अलग अलग पटड़ी पे जा रहा था, ठीक है। लेकिन इसमें क्या होता है, इसमें सारे जो है ना, सारे बिट्स जो हैं, सारा डाटा जो है वो एक पटड़ी में जा रहा है, सही है। वहाँ पे हर किसी की अलग है, इसकी सब की एक ही पटड़ी है, सही है। आपको पता समझ आ रही होगी, आ रही होगी। अच्छा चलो जी ठीक है। अब एसिंक्रोनस ट्रांसमिशन में क्या होता है, अब इसमें ये होता है कि जो सेंडर वाला डाटा है ना, ये ना जो बिट्स के दरमियान जो है थोड़ा बहुत बीच में गैप रख देते हैं। गैप किस लिए रखते हैं, ताकि जो है बीच में जो है ना अगर हमारा कोई हैकर हुकर कोई जो है ना वो ड्रामेबाजी करता है, दो नंबरी करता है या स्पूफिंग वगैरह करता है, तो उसको जो है ना थोड़ी सी तकलीफ़, मतलब उसे परेशानी हो, हम तो चाहते हैं वो है इसे इसे जो है ना एक्सेस भी ना कर सके। <clears throat> तो जब वो देखेगा कि ये वाले जो है ये बिट्स है, इसमें हमने थोड़ी सी स्पेस स्पेस छोड़ी हुई है ना, ये स्पेस इस चीज़ का काम करेगी <clears throat> कि एक बिट ख़त्म हो रहा है, दूसरा शुरू हो रहा है, उसके बीच में स्पेस छोड़ दिया तो इसका बिट का साइज़ बड़ा हो गया, सही है। साइज़ बड़ा होने से उसे ये पता लगा कि इसमें कोई बहुत ज़्यादा डाटा है, लेकिन उसमें तो हमने आधे से ज़्यादा तो स्पेस छोड़ी हुई है। हाँ, डायरेक्शन ऑफ फ्लो जो है सेंडर से रिसीवर पे होगा और बिट्स के दरमियान जो है वो गैप गैप छोड़ देंगे।
सिंक्रोनस में क्या होता है? सिंक्रोनस में जो है ना, जो बिट्स होते हैं ना, वो गैप नहीं रखते, वो बिट्स बिल्कुल आपस में मिले हुए होते हैं। वो होता जो है ना उसी तरह ही है, मतलब सीरीज ट्रांसमिशन की तरह होता है, लेकिन जो है ना वो उसमें गैप नहीं छोड़ता, सिर्फ जगह नहीं छोड़ता। ये छोड़ो, ये काम की नहीं है, ये चॉइस में छोड़ देना, कोई मसला ही नहीं है। सो क्या है, सही है। अच्छा, अब इसमें सेंडिंग डाटा में क्या होता है? सेंडिंग डाटा में ये होता है कि जो है ना पहले जो है पहले बिल्कुल सीधा जाता है, फिर उसके बाद यकदम खड़ा हो जाता है, फिर खड़ा होने के बाद फिर थोड़ा सा सुकून कर लेता है, फिर उसके बाद फिर सो जाता है, फिर सीधा जाता है, फिर खड़ा हो जाता है। फिर ऊपर से ना ये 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 जो करली सी है ना, ये बता रही है कि ना वो खड़ा हुआ है ना वो सोया हुआ है, सही है, मतलब कि वो फुल पावर में है। आ रही है समझ? तो इसमें ना ये जो वन है ना, तो वन इसी तरह ही होना है, और जो ज़ीरो है ज़ीरो भी इसी तरह ही होना है, कोई मसला ही नहीं है। एन आर जेड इनकोडिंग ये ऐसे ही होती है। देखो ना, वन पे बिल्कुल ये जो यूँ भूँ भाग के खड़ा हो जाता है, फिर ज़ीरो पे फिर सो, ये देख फिर लेट जाता है, फिर वन पे भाग के खड़ा हो जाता है। फिर ये वाली जगह जो है इसका मतलब है कि ये ख़त्म हो रहा है, ये हो ख़त्म गया, इसीलिए, वरना आगे जाता है ये। अब कंट्रोल में ये है, ये ऑन यूँ भाग के यूँ आगे जाता है, फिर उसके बाद फिर सो जाता है। सोने का मतलब ये नीचे होने का मतलब सोना है, मतलब मैं ज़रा आसान अल्फाज में बता रहा हूँ आपको, थोड़ा समझा करो, you know, थोड़ा समझा करो ब्रो। ओके, फिर ये नीचे नीचे लेट के यूँ घीसी मारने का मतलब है ऑफ हुआ पड़ा है ये, समझ रहे हैं ना? घीसी तब मारते हैं जब मतलब थक जाता है, ठीक है। तो ये अवेलेबल एरिया ये वो चीज़ है। ओके ठीक है, आगे उम्मीद है आपको आ गई हो समझ। उसके बाद ये छोटी छोटी पिनें दिखाई हुई हैं जो हम कंप्यूटर में लगाते हैं ना, पीछे से यूँ छोटे छोटे सुराख होते हैं, उनके अंदर यूँ शू करके जो है ना पिन लगाते हैं। ये काफ़ी सारी होती हैं, काफ़ी सारी टाइप की होती है, लेकिन हमारा इनसे क्या मतलब है, हमने तो वही पढ़ना है जो ज़रूरी हो। हाँ, अब इसमें ये ये देखो ना, इसमें हर एक पिन का अलग अलग काम है। अब ये दो ट्रांसमिट डाटा करती है, ये तीन जो है ये रिसीव डाटा करती है। इसी तरह जितने भी पिनें हैं इन सब सुराखों के अलग अलग काम है, हर सुराख का अलग काम होता है, ठीक है। समझ आ गई होगी आपको। इधर छोटे छोटे सुराख है ना, तो इधर पिन भी छोटी ही जाती है, तो हर एक पिन और हर सुराख का अलग काम होता है। इसमें जो है देख लो, चौथा, पांचवा, छठा, सातवां, हर एक अलग अलग काम है। इसमें रिक्वेस्ट सेंड करता है, इसमें क्लियर सेंड करता है, उसमें डीसी सेंड करता है, डीसी रेडी हो जाती है। इसमें जो है वो लाइन सिग्नल डिटेक्ट रिसीव करता है, ठीक है, डीटी रेडी करता है। लेकिन हमारा कोई इसका मतलब नहीं है, टेंशन नहीं लेनी, ये पेपर में देंगे। मेरे साथ जब तक रहोगे ना पास होते रहोगे।
ओके जी सिंक्रोनस के जो है ना ये बाद में करेंगे, बल्कि इन्हें चॉइस में छोड़ देना, बस इतना सा बहुत है, बस बहुत, ये ख़त्म हो गया है, भगाते हुए ख़त्म कर दिया, टेंशन ही है नहीं, बड़ा गोश्त नहीं खाना, छोटे ना नहीं करनी, ठीक है, ओके जी।